आज मन बहुत दुफी सा है। दुफी सा इसलिए नहीं है कि मेरे साथ कुछ प्रॉबला हुई हो। दुफी सा इसलिए है कि आज मैंने अपने ट्रमिनुटी पोल पर ये सब दो-चार कोशन देखे। और कोशन दो देखने के बाद मुझे ऐसा लगा कि बताओ इतना सब पढ़ाने के बावजूद भी बच्चे क्या गलती कर रहे है। विश्वास मानिए प्लास में अभी तुटी रेलवेटे एक्जाम नहीं है। थोड़ा कम बच्चे आते, बहुत जादे स्टूडेंट नही ठीर, अच्छी बात है। मैंने दो कोशन देखे, उनमें से एक कोशन ये, और एक और कोशन है, मैंने दूसरा कोशन भी आपने सामय ले लिए। ये दोनों कोशन मैंने अपनी ट्लास रूम में सौल्ट आया। तो जिन बच्चों ने पढ़ा रिठिया, उन्होंने आंसर द नहीं है। मतलब आप ये सोचिए कि 656 लोडों ने वोट पिया, और 656 में 82% लोडों ने आंसर दिया 10 लोट, और मुद्देटी बात ये है कि 10 लोट उत्तर सहीं नहीं है। तो यहां से ये पता चलता है कि हम लोग कहां कैसे पढ़ाई कर रहे हैं। अगर इस तरह कि प्रस सिर्फ कमी हैं आपके कॉंसेट में। फोटी ज्यादा तरह बच्चों तो ऐसा लगता है कि केवल आ केवल कोश्चन को पढ़ लेने से, कोश्चन सॉल्टर लेने से यूटूब पर सेलेक्शन होगा। मास कड़िए रदोस्त, केवल कोश्चन पढ़ लेने से यूटूब से तबी जीवान में सेलेक्शन ने लेपाओगे। मैं पहले आप अपना बिल्डिन का बेस मजबूत करो ना, तबी तो बिल्डिन करी करोगे। पहले आप साइंस का कॉंसेट तो ट्लियर कुड़ो। उसके बाद ही तो तुम सेलेक्शन की सोच सकते हो। इसलिए मैंने प्रती सेटेंटी दर से पानी दिखता है और इन्होंने बोला है कि पानी की उचाई जो है वो 100 मीटरे जल प्रपार्टी दीरे सकती पूछी जा रही है। तो आपको पता है कि रेलवे में एक फॉर्मला है जो सबसे आदब पूछा जाता है उस फॉर्मले का नाम है MGH बट परी ज़ो डिया है तो answer जायए रहे हैं इसको 100 लोड के साथ और जपने देखिये है 100 लोड देने वाले सिर्फ और 7% लोड है जिन्होंने 100 लोड दिया मतलब itself 7% लोड यह अ लोड होने आप देखो इसका 81% लोड ऐसे हैं 81% लोड ऐसे हैं जो नहोंने आंसर दिया है बच्चा मेरे 200 जूल जब руки 200 जूल भी इस प्रसंटा उतर डेलत है इस प्रसंटा जो सही उतर है वह सिर्फे 300 जूल और 300 जूल दिया है सिर्फ 5% लोडो़ aler Supreme यहां तो और बुरहाल है और इसमें देखिए 8000 वोट पढ़े हूँ मतलब कहने के यह है कि जब तर आप लोड अपने concept को clear ने कड़ोगे अपना building आप बेस मजबूत ने कड़ोगे तब तर आप विश्वास बनिये physics का कोई भी chapter आपको पूरी तरह से नहीं आपाई रहा हमेसा आपको transfusion बनी रहेगी सवाल को मैं पढ़ती देखू इस्टो भी लगा देता हूँ जब इसी sprint में 2 cm तर ठीचा जाता है तो उर्जा 100 Joule संचित हो जाती है यानि जब तुमने उस्टो 200 cm ठीचा तो उर्जा आरे देखिए 100 Joule अफिर ये बोला जा रहा है कि 2 cm और खीच दिया जाए तो टोटल के तरह हो जिया 4 cm जब टोटल 4 cm हो जिया तो संचित उर्जा में व्रधी पुछी आ रही है व्रधी तो ज़्यादा तर ने सोचा तो ये दुड़ना टड़ दिया जाए इसे भी 100 दुड़ना टड़ते 200 टड़ो और 200 मार दिया समने आंसर भाईया जैसा आप सोचते हो वैसा नहीं होता साइंस साइंस जब तर पढ़ो जे नहीं तब तर जैम आता दी इसे आंसर नहीं सही होड़ा तुम्हें ये पता होना चाहिए इस प्रिंटी जो ऊड़जा होती है वो डिरेक्टली प्रपोस्टनल होती है एक्स स्ट्वायर क्यों टोकी फॉर्मला होता है हाफ के इंटू एक्स स्ट्वायर टा होता है ना तो अब ये बताओ एक्स कुमारा 2 से 4 हुआ यारी एक्स डबल हुआ तो हमें उर्जा एक्स स्ट्वायर यारी 4 टाइम्स टरना पड़े रहा दो टेस्ट्वायर 4 यारी 400 जूल उर्जा हो जाए नी आन्ट से सुनना अभी भी प्रस्ण में गहरा ही है प्रस्ण ये कहरा था कि ठीचा जाये तो संचित उर्जा में व्रदधी तो बाब बताईए अडर पहले उर्जा सो जूलती है और बाद में 400 हो ड़ी तो व्रद्धी कितनीटी हुई तो बेरे दोस्त व्रद्धी 300 जूल की हो ड़ी ये सवाल का सेउत्ता है और अगर आप इतने आसान आसान प्रस्वनों की आंसर नहीं दे पारें दो तो आप कैसे कह रहे हो कि आपकी यूटूब पर पढ़ाई अच्छी चल लए है सोच देखिए कि आप सब लोग कहां पर कैसे पढ़ाई कर रहा हूँ मैं फिर से बता दू मेरी क्लास सामके साथ वजे चलती है जिस्टो मैं सामके साथ से आठ सिर्फ और सिर्फ बेसित बताता हूँ बेसित मतलब आपको पूरा साइंस यानि फिजेट्स टेमेश्ट्री वैलोजी टी थियोरी बताता हूँ इसे पढ़ लीजे ग्रॉशन तो पूरे यूटूब में कोई भी इधार उदर टे टीचर सौल टा दे जे लेजे थिओरी कोई पढ़ा दे ऐसा नहीं है यूटूबपर और लड़ातार थिओरी पढ़ा दे झाल